विश्व धोरोहर कालका शिमला रेल्वेल लाइन पर जिला सोलन के कुमार हट्टी के समय पट्टा मोड के पास पहाड़ी से अचानक भूसकलन होने से शिवालिक ट्रेन का इंजन टकरा गया घरीमत ये रही कि इंजन चालक ने अमर्जनसी ब्रेक लगा दी जिसके पश्चाद गाड़ी मौके पर ही रुख गई जहां गाड़ी चालक की सूज भूज से एक बड़ा हाथसा होने से बच गया है बताया जा रहा है कि ट्रेन में करीब 100 सवारियां थी और सभी सुरक्षित है रेलवे कर्मी मौके पर ट्रेन को बाहाल करने में जुटे हुए है इसके साथ ही एक जेसीवी मशीन को भी मौके पर बुलाया गया है जबकि मौके पर फसी ट्रेन को वापिस धरंपुर रेल्वे स्टेशन ले जाया गया है इसके बाद आने वाली सभी ट्रेनों को अलग-अलग स्टेशन पर रोक दिया गया है मामले की पुष्टी रेल्वे अधिकारी द्वारा की गई है